राम राम किसान भाईयों स्वागत आपका ट्रेंच विदी खेथी चैनल पर तो किसान भाईयों आज आप जो वीडियो देखेंगे ये है तेहरे 235 के बारे में कि इसमें कैसा फुटाओ है और इसमें क्या-क्या बिमारी हैं पूरी स्थिति आपको आज किलियर करेंगे तो ये जो गन्ना है ये आप देख रहें ये पिछले साल 24 अक्टूबर में लगाया था 24 अक्टूबर में इसकी बुगाई की थी और ये देखो पत्ती मैंने अब उता रही है इसकी कहीं कोई फुटाओ नहीं ये देखो आप आँख जरूर इसकी मोटी है ये तो इसका केरेक्टर है ये देखो आँख मोटी है लेकिन फुटाओ नहीं आया ये देखो आँख मोटी जरूर है फुटाओ नहीं है गन्ने की हाइट भी देख लो और ये सबसेड़ी बात देखो ये बीज में जा रहा है मील रेट पे बीज में जा रहा है और सभी किसान वाहियों से मैं ये कहा रहा हूँ कि जाद मत ले जाओ थोड़ा ले जाओ इसे लगा के देख और यह जो गन्ना आपको थोड़ा सा चोटा बड़ा दिख रहा है ये इस वज़े से दिख रहा है इसमें हमने आलु लगाए थे और आलु खुदाय करी आलु खुदाने के बाद इसमें फरवरी के मही ने में हमने इसमें बो लगा दी आपका तरबूज तो तर्बूज लगाने के बाद कुछ मदब जैसे पहली बर तर्बूज लगाया है तो इतनी अच्छी देखवाल हमते होनी पाई और जो हमारा ठेकदार था वो कह रहा था कि मैं इसे मेहनत कर लूँगा इसमें, मैं रख लूँगा तो वो ठेकदार भी इसको बीच में छोड़ गए भाग गया अब यह देखो जड़ूंदा तो है इसमें थोड़ा था लेकिन इसमें आँख इसकी फुटी नहीं और इस वज़े से जब इसके उपर बेल चड़ी करभूज के अंदर बिमारी भी आई है उस बिमारी की वज़े से इसके अंदर भी बिमारी आई है इस गण्य में तो इस वज़े से यह गण्या कहीं मतलब इसमें फुटाव है कहीं कहीं पे मैं यह नहीं कहा रहा कि इसमें 100% फुटाव नहीं होता क्योंकि फुटाव तो थोड़ा भोत अगर उपर से गोव खतम होगी, तो भी फुटाव इसमें नीचे से आ जाएगा, अब आप ये देखो जी, ये नीचे से सारी आँख ठीक है इसकी, नीचे वाली भी ठीक है, ये भी ठीक है, ये निकली है थोड़ी सी, ये स्टेम बोरर आगे इसमें, ये फिर उपर जाके नि नहीं है, क्योंकि ये खेत हमारा खराब हो गया था, तरबूज की वजए थे, अब आप ये देखो, इधर देख लो, गन्ने की मोटाई देख लो, गन्ने की लंबाई देख लो, भाईयो वीडियो को इसकी इपना करें, पूरी जानकारी दुआज, क्योंकि कोई बात नहीं ये देखो, आप इसमें, ये देखो जी, मोटाई इसकी, यहां तक आ रही है, अब ये देख लो, लगबग चार-पांच इंस की मोटाई है, और गन्ने की अगर मैं हीट की बात करूँ, तो लगबग 10 फुट की हाइट है, 10 फुट का गन्ना इसमें तएर है, गन्ने की मोट कर दिखा दिए जड़े जरूर निकल लिए लेकिन फुटाव नहीं आया आख फुटी नहीं इसकी और यह दो एक खुड हो गया आपको यह दर भी देख लो इस खुड में आ जाओ यह देख लो यहां पर भी यही स्थिती है और मैं आपको इसका पोद्धा भी दिखा हुआ पोद्धा थो बहुत ही गजब का चल रहा है यह देखो इसमें कहीं फुटाव नहीं आया बहुत स्वस्त है कहीं कोई बिमारी नहीं बढ़िया गन्ना है वह देखो जब यह 238 वेराइटी हमारे पास 2008 में आई थी तो 2008 910 दो साल तो हमने भी यह केवल एक एकड या दो एक लेकिन उसके बाद दो साल बाद ही एक दम से स्पीड पकड़ी और इस तरह से स्पीड पकड़ी किसान दूसरी वेराइटियों को बिल्कुल भूली गया सारी वेराइटियों उसने खतम कर गए किसान भाईयों ने केवल 100% मतलब हर मील पे 100% बिल्कुल उसी पे आ गया 238 प अच्छी थी तो बहुत अच्छी वाराइटियों लेकिन अब उसमें पहले तो पूर्वी अपसे दो साल पहले पूर्वी छेत्र में टोब वह आया था रैड रोट और अब आसपास छेत्र में भी सुनने में आ रहा है कि रैड रोट है उपर से गन्ने मतलब सूख रहे हैं और खेत के खेत खेत खतम हो चुके तो जिन भायों के पास 38 वाराइटी कतूर साथ में विकल पर उसमें वाराइटीओं को आजवाना डिये जा नहीं फोड़ी लगाओ और हमारा में जो में मकसब था मीलरेट पर किसानों को उपल Strategy और हमारा सारा बूक पूप के चुका है यह वेराइटी सभी किसानों को यह हमने कल से शुरू हो गया देना और इसकी प्योद भी बना रहे हैं अपने लिए हम भी लगाएंगे इसको यह देखो मैं यह नहीं दिखा रहा कि वह यहां पर जगे जगे में घुम घुम के आपको यह सारा दिखा दूआ इसमें कहीं कोई खुटाओ की समस्या कहीं हो सकती है जहां से उपर से टोब बोरों ने गोब खतम कर दी वहां तो यह समस्या हो सकती है देखो इसमें कहीं थोड़ा बहुत ब्लैक इसमट भी है इस बास से मैं इंकार नहीं कर रहा कि इसमें ब्लैक इसमट नहीं है ब्लैक इसमट भी है तो व कुंदल का उत्पातन देजे और वैराइटी में कोई बिमारी नहीं है थोड़ा समय लगता है हर चीज को धलने में मोसम के अनुरूप समय लगता है और फुटाओ का कारण मैंने आपको बता भी दिया इसमें तर्बूज लगाएते तर्बूज की वज़े से इसमें बिमारी आई और बिमारी ने करने पर भी असर काफी असर डाला तो यह तो हो गया जी आपका अक्टूबर का गन्ना बहुत ही बढ़िया है और यह इदर कल लगव कि नहां से पांच शड़ पांच कुंटल बीज गया है और हम भी प्योद बना रहे हैं तो भाईयो वेराइटी को बिल्कुल भी आते ही नकारणा नहीं चाहिए इसे लगाओ हर किसान भाई लगाओ पता नहीं किसी किसान भाई ने जादे खात दिया हो या कुछ लागत जाद लगाई हो कोई कम लगा रहा है सभी किसान एक समान लागत नहीं लगाते कोई जाद पुटावाने का भी एक कारण नहीं है, बहुत से कारण है फुटावाने के, और ना आने के भी, कोई भी वराइटी सकस्पुल होती है, तो उसके पीछे, भाई, बहुत महनत लगती है, यह देखो आप, डॉक्टर लोगों की, जो साइंटिस्स हैं, वह काफी महनत से में इस पर काम सुरू हो गया था, और यह 2002 में कुछ किसानों को दी गई, और यह अब आप देख लो, 96 है, और 2022 है, कितना लंबे समय दिया, 238 में, तो किसान भाईओ, मैं अगली वीडियो बना रहा हूं, जो हमने मार्च में करना लगा था, यह तो है, अक्टूबर का, किस यह इदर तो 421 है, यहां से इदर, पहले मैं इसे आपको बहार से दिखा दूँ, फिर अंदर से दिखाऊँगा, यह दो खूड कुछ छोटे रहे गिए, यह देखवा आप, खूड के अंदर जाने की गुंजास नहीं है, खेत के अंदर खर्पतवार नहीं है, पत्ते से प अब यह फिर 142 से अगे इदर से, तो अब मैं इसके अंदर दिखाता हूँ, आपको ही ले चलते हैं, लेखो जी, यह इसमें से फुटाव नीचे से आया है, बिल्कुल नीचे से, यह भी है, उसका कारण मैंने आपको बता दिया, कि इसमें तर्बूज के कारण बिमारी और देखो इसमें कोई फुटाव नीचे, वराइटी में बिमारी नहीं है, इतनी, बिमारी आ रही है, हमारे कारण, हमने जो इसमें तर्बूज लगाया न, और तर्बूज लगाया है, तो उस कारण बेल इसमें उपर चड़ गई, और जगे जगे इसमें गन्ने भी हो चुगा, देखो, यह निचे से ही फुटा हुए, आँख में से गन्ना नी फुटा है, यह देखो, जिस जगा ज़्यादे बेल थी, महां से ज़्यादे खराब हो गया, इधर भी देखते हैं, यह देखो, इधर कहीं सिताव नहीं है, ठीक खड़ा है, हाइट को इधर जर है, यह देखो, पूरा करना बड़ा हो चुका है, देखो, इसकी हाइट, कोई फुटाओ नहीं, फुटाओ भी है, वो भी दिखा दूँ हमें आपको, यह मैं निचे से बिल्कुल फूट काया, निचे से ही, तो वराइटी है, जो हमारे खेत में खराब हुई है, उसका करण तर्बूज से, अगले खूल में से लो, देखो, आप नहीं आगर दिखाओ कितना गयर है, यह बेल ने दबा दिया, जहाँ जहाद है बेल थी, वहां से दब गया, और यह यहां से पहली पत्ती उत्री हुई है, क्योंकि एक वीडियो पहले बनी थी, तो देखो, यह आप द लुटाओ हो गया, गरने मैं से फुटाओ Advisor आया, आँख होगा, और उन आखोंकि में से यह घंटे तैयार होगे, यह बनगे गनन, एक गनन में से तीन गनन बन गए और आप तीन गनन की अगर हाइट की बात करो, तो लगब नहीं ने चार से पाँच फुट की हाइट हो जो कि रहे हैं और इसमें अगर आंख हम गिने तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, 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 और आठ, सोल है और आठ, चोवीस, चोवीस आख एक गन्य में से तइयार है, तो, मतलब जहां यह गन्य में खतम हुआ, तो चोवीस आख हमें मिल गई, यान और दुखा देता हूं इधर भी यह तो ठीक है देखो यह आंक उपर से सुखी है यह आंक उपर से सुगी तब इसमे नीचे से फुटावाया यह आंक उपर से अगर गोब खराब हो रही है तो नीचे से फुटावाएगा वर्ना इस वराइटी में फुटाव आने का नहीं यह फिर लागट जा देती हो इस वजह सकता है तो किसान भाईयो मैंने आपको सारा दिखा दिया वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राब करें अगर वीडियो पसंद आयो इसकी सही जानगा दी मिली हो तो लाइक करें पमेंट करें बहुत बहुत धन्यवाद् झाल झाल झाल